स्फुरदीप्ति और प्रतिदीप्ति को शॉर्ट में आप इस प्रकार से समझ सकते हो कि एस जीरो यानी कि जब इलेक्ट्रॉन दो पेयर हैं, एक क्लॉकवाइज एक एंटी क्लॉकवाइज है, इस अवस्था को सिंगलेट अवस्था कहेंगे क्योंकि एस का मान जीरो आ जाएगा, टू एस प्लस वन यानी कि स्पिन मल्टीप्लिसिटी एक आती है तो इसको सिंगलेट कहेंगे। जब इसको ऊर्जा मिलती है तो ऊर्जा का अवशोषण कर कर प्रथम सिंगलेट, द्वितीय सिंगलेट और तृतीय सिंगलेट में चली जाती है। वहां पर अल्प समय के लिए ठहरते हैं आईसी द्वारा यानी कि इंटरनल कन्वर्जन के द्वारा ये एस थ्री वाला एस टू में आता है, एस टू वाला एस वन में आता है, एस वन वाला यदि एस जीरो में आता है तो इस घटना को प्रतिदीप्ति या फ्लोरिसेंस कहा जाता है। यहाँ पर दृश्य प्रकाश उत्सर्जित होता है, इसीलिए ऐसा होता है कि कुछ पदार्थों पर लाइट जब भी डाली जाती है तो वो आगे से अपने को प्रकाश उत्सर्जित करते हुए यानी कि चमकते हुए दिखाई देते हैं। ये ऐसा फ्लोरिसेंस यानी कि प्रतिदीप्ति के कारण ऐसा होता है। ऐसा गुण कुछ पदार्थों में पाया जाता है, लेकिन कुछ पदार्थों में स्फुरदीप्ति का गुण पाया जाता है यानी कि फोटोफ्लोरेसेंस का गुण पाया जाता है। इसमें क्या होता है, अपने पदार्थ पर जब प्रकाश डाला जाता है तो वो प्रकाश आगे से चमकते हुए दर्शाई देते हैं, दिखाई देते हैं, लेकिन प्रकाश हटा लेने के बाद में भी कुछ पदार्थ चमकते हुए दिखाई देते हैं, यानी कुछ समय के बाद भी, भी वो चमकते हैं। वो क्या कारण होता है कि प्रकाश हटा लेने के बाद में भी कुछ समय तक चमकते हुए दिखाई देते हैं? इसका कारण ये होता है कि जब एस जीरो में थे तो S one, S two, S three में चले गई हैं। S one, S two, S three के अंदर जाने के बाद में इसमें क्या होता है, इंटर सिस्टम कन्वर्जन होता है। इंटर सिस्टम कन्वर्जन में क्या होता है, इनकी स्पिन एक क्लॉकवाइज एक एंटी क्लॉकवाइज था, अब दोनों ही क्लॉकवाइज हो गई है, यानी कि इंटर सिस्टम कन्वर्जन हो गया है। इसी प्रकार एस टू में था वो भी दोनों क्लॉकवाइज हो गए, यानी कि इसको टी टू कहेंगे, इसको टी थ्री कहेंगे और एस वन वाले को टी वन कह देंगे। अब क्या होगा, एस थ्री वाला टी थ्री में जाना, एस टू वाला टी टू में जाना, एस वन वाला टी वन में जाने को कहेंगे inter system conversion. Inter system conversion होगा तो टू एस प्लस वन का मान पहले एक था, अब ये दोनों का क्लॉकवाइज चक्रण होने के कारण इसका एस है वो S one plus S two होता है, तो प्लस हाफ प्लस हाफ एक हो जाएगा, टू एस प्लस वन का मान तीन आ जाएगा, क्योंकि two into one plus one three आ जाएगा, यानी कि two S plus one is equal to three होने का ये ट्रिपलेट हो गया। ट्रिपलेट अवस्था में क्या होगा कि टी थ्री से पहले टी टू में आएगा तो इसको आई सी कहेंगे, और टी टू से टी वन में आएगा तो आई सी कहेंगे। आई सी यानी समान अवस्थाओं से, यानी कि टी थ्री का टी टू में आना या टी टू का टी वन में आना या एस थ्री का एस टू में आना या एस टू का एस वन में आना, सभी आई सी है। और टी वन का एस जीरो में आता है तो दृश्य फोटोन का उत्सर्जन करता है, इसको स्फुरदीप्ति यानी कि फोट ये फोटोफोरिसेंस कहा जाता है। और स्फुरदीप्ति इस घटना में थोड़ा टाइम लग जाता है, इसीलिए कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं जिसमें प्रकाश डालने के बाद में भी चमकते रहते हैं, प्रकाश डालने के कुछ समय तक बाद भी चमकते रहते हैं। ऐसे बेरियम, स्ट्रांशियम और कैल्शियम के सल्फाइड, और इसमें क्या आता है जैसे पन्ना है, कुछ माणक पन्ना, इस प्रकार के पदार्थ होते हैं जो आभूषण बनाने के काम आ, काम में लिए जाते हैं। थोड़े महंगे पत्थर होते हैं जो इंडिया के अंदर प्रचुर मात्रा के अंदर ऐसे पाए जाते हैं। इनकी ऊर्जा का क्रम है, इनकी ऊर्जा का क्रम को मैंने बता दिया कि सबसे ज़्यादा ऊर्जा एस थ्री की होती है, उसके बाद में बीच में आ जाता है टी थ्री, उसके बाद में फिर ऊर्जा होती है वो किसकी होती है, एस टू की होती है, एस टू के बाद में आ जाता है टी टू, टी टू के बाद में एस वन की होती है, एस वन के बाद में फिर आता है टी वन, टी वन के बाद में एस जीरो की होती है। ये एनर्जी का क्रम होगा जो काफ़ी बार कंपटीशन एग्जामों में ऐसा क्वेश्चन पूछे जाते हैं और पूछे गए हैं। और सिंगलेट है, इसका मतलब स्पिन मल्टीप्लिसिटी, स्पिन मल्टीप्लिसिटी कहा जाता है टू एस प्लस वन को। ये टू एस प्लस वन का मान एक होता है तो सिंगलेट कहा जाता है, और यदि स्पिन मल्टीप्लिसिटी का मान यदि तीन आ जाए तो इसे क्या कहा जाता है, ट्रिपलेट कहा जाता है। ऐसा होता है। तो आप ये बात पढ़ रही हैं कि स्फुरदीप्ति क्या होता है, प्रतिदीप्ति क्या होता है।